Hi friends, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत वेलकम है ऐसे classes में। दोस्तों, आज हम अपने Five year plan के सीरीज़ के पार्ट फाइव में हैं। पार्ट फोर तक मैंने आपको बहुत सारे प्लान के बारे में ऑलरेडी बता दिया है। हमने अभी तक सिक्स्थ Five year plan देखा है, जिसमें एक Annual ईयर प्लान था और एक रोलिंग प्लान था। ओके, सो अब हम स्टार्ट करेंगे seventh five year plan तक। हम प्लान के साथ साथ उसकी हिस्ट्री और डिटेल्स में ये भी देखते जा रहे हैं कि प्लान्स में क्यों Annual Plan आ रहा था, उसकी हिस्ट्री क्या है। ओके, तो चलिए अब seventh five year plan देखते हैं। ठीक है, seventh five year plan देखने से पहले मैं फिर से आपको बता दूं कि सिक्स्थ Five year plan तक हमारी जो हिस्ट्री थी बहुत ज़्यादा अनसर्टेन थी और प्लान्स के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। ठीक है, तो इन्हीं सबको दिमाग में रखते हुए अब आगे के प्लान्स देखते हैं। सो, दोस्तों, सिक्स्थ Five year plan ने seventh five year plan का बेस बना दिया था। ओके, उसी के ऊपर अब हमें चलना है और अचीव करना है। सिक्स्थ Five year plan तक हमने बहुत स्ट्रगल किया था, तो सिक्स्थ Five year plan ने जो भी बेस क्रिएट किया, एक सपोर्ट क्रिएट किया, उसी पे अब seventh five year plan चलेगा। Okay, seventh five year plan 1985 से लेकर 1990 तक चला था। ओके, सो इसमें किस पे एम्फेसाइज किया गया था? सो, दोस्तों, इसका पॉलिसी एंड प्रोग्राम था growth in food grains, employment opportunities को बढ़ाना। ठीक है, क्यों एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना? क्योंकि हमने सिक्स्थ Five year plan में देखा था कि हमारे इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट कितनी बढ़ गई थी, इकोनॉमी कितनी डाउन चल रही थी, तो इसको देखते हुए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना। ओके, फूड ग्रेन्स में ग्रोथ करना, प्रोडक्टिविटी में ग्रोथ करना। प्रोडक्टिविटी किस सेंस में? With the use of technology. अब न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज़ की इंडिया में बातें हो रही हैं, सो इसी से अब हम लोग डेवलपमेंट करना शुरू कर रहे हैं कि जहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज़ आ गया। ओके, इसी टाइम पर जवाहर रोजगार योजना की भी शुरुआत हुई थी। On the base of sixth five year plan, anti poverty programme, use of modern technology. दोस्तों, ये हमें पता चल गया कि seventh five year plan जो है वो सिक्स्थ Five year plan को बेस कर कर आगे बढ़ रहा था। ठीक है, सो इसी टाइम पे हमने एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम स्टार्ट किया with the use of modern technology. अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो उस टाइम की थी उसे यूज़ करते हुए पॉवर्टी को हटाना, फिर एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना, फिर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, इन सब पे जोर दिया गया। इस टाइम पे टारगेट ग्रोथ था फाइव परसेंट, लेकिन अचीव कितना किया गया? Six point zero one percent, मतलब अचीव ज़्यादा हुआ। तो ये पूरी तरीके से एक सक्सेस था। अंडर उस टाइम के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे राजीव गांधी जी, यानी कि seventh five year plan भी कांग्रेस पार्टी के अंदर ही चल रहा था। Then seventh five year plan focused on growth by two thousand.
अब seventh five year plan एक लंबे सोच को लेकर चल रहा था कि हम लोग धीरे धीरे बढ़ेंगे, लेकिन एक ग्रोथ अचीव करेंगे, एक सस्टेन्ड ग्रोथ अचीव कर लेंगे कब तक? 2000 ईयर तक। ओके, तो फाइव, सो ये वाले seventh five year plan में ये सिर्फ छोटे से Five year plan को ना सोचते हुए और भी आगे, यानी कि अब 15 साल आगे का सोच रहा था कि हमें ग्रोथ को अचीव करना है बाई ईयर 2000 तक। ओके, अब हम देखते हैं आगे का। दोस्तों हमें ये दिमाग में रखना है कि इकोनॉमी को अभी हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो हमारी इकोनॉमी की हालत है वो बहुत ज़्यादा ही हिली हुई है। ठीक है, इकोनॉमी को इतना जल्दी डेवलप करना इजी नहीं है। सो, दोस्तों यहाँ पर फिर से प्लान में एक ब्रेकेज आया। हमने सबसे फर्स्ट ब्रेकेज देखा था Third Five year plan के बाद, ठीक है। उसके बाद फिर एक देखा था जब रोलिंग प्लान आया था, ठीक है। अब हम देखेंगे breakage annual plan seventh five year plan के बाद। ओके, ये क्यों तोड़ना पड़ा, ये फाइव ईयर क्यों तोड़कर Annual Plans में आना पड़ा? ड्यू टू इकोनॉमिक इनस्टेबिलिटी, ठीक है। हमारे पास फॉरेक्स की क्राइसिस हो गई थी। फॉरेक्स यानी फॉरेन एक्सचेंज। हमारे पास सिर्फ वन बिलियन डॉलर का फॉरेन एक्सचेंज बचा था, जो कि बहुत ही कम था। और हम पेमेंट कैसे करते, तो पेमेंट का कमी होने की वजह से हम एट Five year plan को अडॉप्ट नहीं कर पाए उस टाइम, ठीक है। इकोनॉमिक इनस्टेबिलिटी फिर से आ गई थी। सो, इस टाइम भी हमने Annual Plan स्टार्ट किया, यानी 1990, 1991 एंड 1992 क्या चलेगा, Annual Plan चलेगा। ओके, सो दोस्तों यहाँ पर बिगिनिंग होता है एलपीजी का, ठीक है। एलपीजी यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं, एलपीजी यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। लिबरलाइजेशन मतलब क्या होता है, ऐसी इकोनॉमी जहाँ पे सेल्फ रिलायंस हो, खुद से लोग सोचे, ठीक है, पूरी तरीके की आज़ादी हो इकोनॉमी को अचीव करने में। देन प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन यानी कि प्राइवेट तरीके से लोग अपने काम धंधे को शुरू करें। देन ग्लोबलाइजेशन यानी कि बाहर के लोगों को हम लोग इनवाइट करें अपने यहाँ काम करने के लिए, मतलब उन्हें फैक्ट्रीज यहाँ पर बैठाने के लिए हम उन्हें कहें। So liberalisation, privatisation and globalisation इस Annual Plan से शुरू हुआ under prime minister PV Narasimha Rao. दोस्तों पीवी नरसिम्हा राव ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर थे, ठीक है, और ये उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे। सो, इन्होंने Annual Plan स्टार्ट कराया और इसी के साथ लाइबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन भी शुरू हुआ, ठीक है। सो, इस Annual Plan के बाद वापस से अब हम चलते हैं eighth five year plan में, तब तक हमें थोड़ी स्टेबिलिटी आ गई, ठीक है। सो एट Five year plan जो कि स्टार्ट हुआ था 1992 में और चला था 1997 तक, ओके।
दोस्तों एट Five year plan में अब हमने एग्रीकल्चर अचीव किया, इंडस्ट्रीज़, एजुकेशन, जो जो हमने सोचा था वो हम धीरे धीरे अचीव कर रहे थे। सो, यहाँ पे promoted the modernisation of industries, हमने पहले इंडस्ट्रीज सेटअप किए सेकेंड Five year plan में। सो, अब हम क्या करेंगे, इंडस्ट्रीज़ को मॉडर्न करेंगे। मॉडर्न कैसे करेंगे? हम इंडस्ट्रीज़ को मॉडर्न करेंगे न्यू टेक्नोलॉजी के यूज़ से, जो कि हमने seventh five year plan में स्टार्ट किया था। ओके, सो मॉडर्नाइजेशन के लिए ही यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बना था इंडिया कब? वन, फर्स्ट जनवरी 1995 को। किस Five year plan के अंदर? eighth five year plan के अंदर इंडिया मेंबर बना था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। दोस्तों एट Five year plan के पीछे ऑब्जेक्ट था कंट्रोलिंग पॉपुलेशन ग्रोथ। पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई थी तो उसे कंट्रोल करने के लिए मेजर्स लिए जा रहे थे। देन पॉवर्टी को हटाना, गरीबी हटाना, देन अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट को हटाकर न्यू न्यू रोजगार के साधन, और उस टाइम पे बहुत रोजगार दिया जा रहा था दोस्तों। गवर्नमेंट जॉब्स, अभी जितनी प्रॉब्लम चल रही है गवर्नमेंट जॉब्स की, उस टाइम बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब्स दिए जा रहे थे, ठीक है। देन टूरिज्म को बढ़ावा देना। सो ये सब उस टाइम का टारगेट था कि कैसे भी करके हम लोग इकोनॉमिकली स्टेबल हो। और उस टाइम का बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ कि उस टाइम पंचायत सेटअप हुए, नगर पालिका, एन जी ओज, ये सब स्टेप सेटअप हुए, जिसके वजह से क्या है और भी ज़्यादा हम लोग इकोनॉमिकली क्या हुए, स्ट्रांग हुए और डेमोक्रेसी जिसे बोलते हैं वो हम एकदम ग्रास रूट लेवल तक अचीव कर पाए। देन उस टाइम पे हमारा टारगेट था 5.6%, लेकिन हमने अचीव किया था 6.78%। ओके, मतलब seventh five year plan तक हमने देखा था कि Annual Plan हम लोगों को लेना पड़ा, लेकिन eighth five year plan में हमने जितना टारगेट लिया था उससे ज़्यादा ही हम लोगों ने अचीव किया, यानी कि 6.78%। ओके, अब या ये थी eighth five year plan की स्टोरी। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे ninth five year plan. तो दोस्तों हम आपके लिए बहुत ही शॉर्ट टाइम पे बहुत सारे एक्ट्स को समराइज़ करके आपके सामने लाते हैं, ठीक है। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई न्यू चैप्टर्स पे वीडियो चाहिए जो आपको समझ नहीं हो पा रहा हो तो आप उसके लिए भी हमें कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपको इन चैप्टर्स या फिर इससे रिलेटेड और भी कई चैप्टर्स जो आपके सिलेबस में हैं उसके नोट्स चाहिए तो आप ज़रूर हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं या मेल कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी हुई मिल जाएगी कि किस तरीके से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ओके, सो नोट्स के लिए दोस्तों आप हमें अपना सिलेबस ज़रूर सेंड करिएगा। Then ninth five year plan पे चलते हैं। सो Annual Plan हमारा चला 90 से 1992 तक। Then eighth five year plan हमारा 1997 में ख़त्म हुआ। So ninth five year plan start हुआ 1997 से, जो कि चलेगा 2002 तक। ओके, दोस्तों 1997 2002 आ गया, मतलब ninth five year plan में हमने अपने इंडिपेंडेंस का पूरा 50 इयर्स अचीव कर लिया, ठीक है। 50 इयर्स अचीव करने के साथ साथ हमने बहुत सारे फील्ड में डेवलपमेंट किया। सो ninth five year plan के टाइम पर कौन थे मिनिस्टर? अटल बिहारी वाजपेयी जी, ओके। उनके मिनिस्टरशिप में ninth five year plan चल रहा था और इंडिया ने कंप्लीट कर लिए थे 50 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस। सो इस टाइम पर फोकस आ गया था on balance between growth and life quality. दोस्तों ninth five year plan तक आते आते हमने बहुत कुछ अचीव किया था, तो अब हमारा फोकस हो गया था कि लोगों की लाइफ की क्वालिटी को कैसे स्टैंडर्ड करें, कैसे अच्छा करें और उसके साथ साथ ग्रोथ भी अचीव करें, मतलब सस्टेन्ड ग्रोथ, ओके। ग्रोथ के साथ साथ लोगों की लाइफ की क्वालिटी भी अच्छी हो। इसके लिए बहुत सारे स्टेप लिए गए, जैसे कि प्राइमरी एजुकेशन चिल्ड्रंस के लिए ये स्टार्ट हुए, ठीक है। देन इस टाइम पे टारगेट था 7.1%, लेकिन एक्चुअली ग्रोथ हुआ 6.8%, मतलब हम इसे पार्टली सक्सेस कह सकते हैं। इस टाइम पे providing service like electricity, telecommunication and railways, इस सब की सुविधा आ गई थी, ठीक है। मतलब इन सब पे और ज़्यादा वर्क किया जा रहा था कि इलेक्ट्रिसिटी गांव-गांव तक पहुंचाई जाए, सबको इलेक्ट्रिसिटी मिले, टेलीकम्युनिकेशन मतलब कि फ़ोन वोन की सुविधा, देन रेलवेज़ को स्ट्रॉन्ग करना, तो उस टाइम पे ये सब सर्विसेज की तरफ ध्यान दिया गया। Then empowering backward classes, S C, S T, backward classes जितने भी थे उन सबको क्या दिया गया, और भी ज़्यादा आगे बढ़ने का मौका, ठीक है। उनके लिए नए नए स्टेप लिए गए जिससे हर क्लास के लोग आगे बढ़ सके और इक्वली सबके साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके, okay. Time backward class, S C, S T को आगे बढ़ाने का इसलिए सोचा गया क्योंकि उस टाइम पे देश की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और एस सी, एस टी या फिर बैकवर्ड क्लासेस लोगों के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किए जाते थे, ठीक है। तो इन लोगों को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि हमें सबको इक्वल करना था, तो बहुत सारे स्टेप लिए जा रहे थे। Then availability of primary health care facilities and other basic necessity. दोस्तों यहाँ पर लोगों की लाइफ क्वालिटी को स्ट्रॉन्ग करना था, इसीलिए अब जगह जगह पे प्राइमरी हेल्थ केयर खुलने लगे और भी बहुत सारी बेसिक नेसेसिटी जो भी एक इंसान को ज़रूरत है वो सारे स्टेप लिए जाने लगे। तो हम पूरे अपने इंडियन हिस्ट्री को जान रहे हैं प्लान के साथ कि हमारे हिस्ट्री कैसे पूरे एकदम लो से अप की तरफ चल रही है, हम लोग कैसे ग्रोथ अचीव कर रहे हैं। Five year plan आपके सिलेबस में हो या ना हो, मैं सबसे कहूँगी कि आप लोगों को ज़रूर Five year plan को देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपको इससे अपनी इंडियन हिस्ट्री के बारे में बहुत कुछ नॉलेज होगा कि जब हम लोगों का देश आज़ाद हुआ था तो हम किस स्टेप में थे और आज हम किस स्टेप में पहुँच गए हैं और इसके बीच में कितनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी उस टाइम के जो भी मिनिस्टरशिप में थे और कैसे उन लोगों ने दिमाग लगाकर क्या-क्या कर कर आगे की तरफ प्रोसीड किया, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उस टाइम पॉलिटिकली हम लोग स्ट्रांग थे, उन सबको भी लेके बहुत कुछ प्रॉब्लम था, ठीक है। तो इन सबको कैसे हम अपना डिफेंस में ध्यान दिए, कैसे हमने अपने एग्रीकल्चर को स्ट्रॉन्ग किया, बहुत कुछ स्टेप लेते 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 हम लोग ninth five year plan तक फाइनली पहुँचे, ठीक है। अब इसके बाद ninth five year plan में हम देख ही रहे हैं कि कितने इंपॉर्टेंट चीज़ों की तरफ फोकस किया गया, ठीक है। अगर हम बेसिक से उठते हैं तभी तो हम अपनी लाइफ क्वालिटी अच्छी करेंगे, ठीक है। अगर हमें खाने के लिए रोटी ही नहीं मिल रही है तो हम अच्छे खाने की चीज़ों की तरफ, फल की तरफ कैसे ध्यान देंगे, है ना। तो हमने पहले अपना बेस स्ट्रॉन्ग किया, बेस स्ट्रॉन्ग करने के बाद अब हम लोग अपने जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं उस तरफ प्रोसीड कर रहे हैं, ठीक है। अब आगे आने वाले प्लान्स में और भी हम अच्छा अचीव करेंगे या और डाउन जाएंगे, ये आप मेरे साथ वीडियो ज़रूर देखना तो आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। और अगर कुछ क्लियर ना हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके एकदम पूछ सकते हैं, ओके। मैंने आपको इससे रिलेटेड MCQ भी दिए हैं, तो MCQ सॉल्व करने के पहले आप चैप्टर पढ़ें जिससे आप MCQ अच्छे तरीके से कर पाएँ, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको इस चैप्टर या इससे रिलेटेड चैप्टर के नोट्स चाहिए तो आप ज़रूर व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करना, मेल करना या कमेंट करना, ओके। सो दोस्तों इस पार्ट में इतना ही, नेक्स्ट पार्ट में अब हम लोग और भी आगे के प्लान्स को देखते हैं। सो आज के लिए थैंक यू।